नमस्कार, प्रणाम, आदाब, सलाम, सत श्री अकाल आप सभी यूट्यूब भाई बहनों को, मित्रों को। आज हम जो वीडियो डालने जा रहे हैं वो बिहार के नवादा ज़िले से बहादुरपुर का वीडियो है। और बता दें कि आज़ाद चौंसठ पत्ती का वीडियो डालने जा रहे हैं, बत्तीस पत्ती का वीडियो डालने जा रहे हैं। बाकी आपको जो ये मशीनें दिखाई जा रही हैं, सारी मशीनें हमारे पास अवेलेबल हैं। आप लोगों को अगर मशीन चाहिए नया या पुराना तो आप लोग हमसे संपर्क कर सकते हैं। ये फ़िल्टर मशीन है, आठ नाली का है। हमारे यहाँ आठ नाली, दस नाली, बारह नाली, चौदह नाली, जितने का फ़िल्टर खोजेंगे मिल जाएगा। ये है पाकीज़ा चूरा मशीन, छत्तीस इंची वाला जो है, बड़े साइज़ में। चूरा का पोहा का जो सीज़न आ गया है, भाइयों को जो भी पोहा भाई हैं उनको अगर चाहिए तो पोहा मशीन हमसे ले सकते हैं। हमारे यहाँ हर तरह का मशीन जो है मौजूद है। बैरिंग वाला भी पोहा मशीन हमारे यहाँ मिलेगा, देख लीजिए, और बूस वाला भी पोहा मशीन मिलेगा, दोनों मिलेगा कानपुर वाला मॉडल में। तो ये आज़ाद ऑयल एक्सपेलर है, बत्तीस पत्ती का, गाज़ियाबाद वाला है। ये हम नवादा ज़िले के बहादुरपुर में दिए हैं। और आप लोगों को बताते हैं कि अब तक मशीनें तो बहुत सारी निकली हैं, लेकिन सबसे हैवी क्वालिटी में चल रहा है ये आज़ाद का। आज़ाद ऑयल एक्सपेलर जो पहले, बहुत पहले वोल्ट वाला चलता था, सिक्स वोल्ट, नाइन वोल्ट, उसका ही छोटा सा ये बच्चा बन गया है, लेकिन काम उसी के इतना करता है जितना कि आपका पहले का मशीन सिक्स वोल्ट का जो काम करता था, उसी मशीन को छोटे मॉडल में बना करके उतना ही काम निकाला गया। ये देखिए, ये बहादुरपुर के हैं विक्रम जी, बहादुरपुर के विक्रम जी के यहाँ हम मशीन दिए और फिर वहाँ सेट करने के लिए गए। मशीन का सेटिंग जो है हम कर रहे हैं, मशीन खोला गया है, उसका सेटिंग कर रहे हैं। कितने भाई लोग कहते हैं कि आप मशीन का सेटिंग करते हुए वीडियो नहीं डालते हैं, सिर्फ मशीन खोल के दिखा देते हैं कि हम मशीन खोले हैं, काम कर रहे हैं, सेट करके तेल हरा हर पानी की तरह गिरा के दिखा देते हैं, लेकिन मशीन कैसे आप सेट करते हैं वो नहीं दिखाते हैं। तो मित्र भाइयों, आप लोगों को हम बता दें कि हम जहाँ जाते हैं काम करने के लिए, अब वहाँ पे खुद काम करें और खुद कैसे जो है काम करते हुए वीडियो बना सकते हैं, अपने से ही सोच लीजिए आप लोग। हमको ही वीडियो को शूट करना है, हमको ही मशीन बनाना है, हमको ही मशीन का सेटिंग देना है, तो ये तीन काम एक आदमी वहाँ कैसे कर सकता है। इसके बाद अगर आप लोगों को पत्ती का वीडियो सेटिंग चाहिए कि बत्तीस पत्ती हो या चौबीस पत्ती हो या अट्ठाईस पत्ती हो, उसका पत्ती का और चेम्बर का सेटिंग कैसे होता है, तो हम आप लोगों को बता देते हैं कि वो देखिए अभी आज़ाद ऑयल एक्सपेलर में कितना बढ़िया से तेल निकल रहा है, बिल्कुल साफ, जैसे लग रहा है कि फिल्टर करके तेल निकाला जा रहा है। कहीं कोई कचरा नहीं, कहीं कोई काट नहीं, एकदम साफ तेल निकल रहा है इस मशीन के अंदर से। ये आज़ाद ऑयल एक्सपेलर है। तो यही हम आप लोगों को बताते हैं, बता रहे हैं कि चेम्बर सेटिंग का और पत्ती सेटिंग का वीडियो हम आज से करीब छः महीना पहले का डाल चुके हैं। आप लोगों को अगर उसका सेटिंग देखना है तो आप लोग पवन धवन यूट्यूब चैनल पे जाइए, वीडियो को सब्सक्राइब कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और सब्सक्राइब करने के बाद ऑल वीडियो में जाइए। अगर आप लोगों से पत्ती सेटिंग और चेम्बर सेटिंग का वीडियो नहीं मिल रहा है तो हम बार-बार आप लोगों से यही कहते हैं, कितने भाई और बहन जो हैं, मित्र जो हैं, वीडियो ज़रूर देखते हैं हमारा, लेकिन आज तक उन्होंने हमारा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है। हमारे चैनल की जो सदस्यता है वो उन्होंने नहीं लिया है। तो इस बीच में आप लोगों को कहाँ से पूरा वीडियो देखने के लिए मिलेगा। और हमारी आदत है कि हम दूसरे यूट्यूबर की तरह नहीं कहते हैं कि बार-बार कि आप लोग हमारे चैनल को शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, ये सब हम नहीं कह पाते हैं, इसलिए कि हमको टेंशन बहुत तरह का रहता है। किसी का मशीन बनाना है, किसी के यहाँ बनाने जाना है, किसी का कुछ करना है, तो इस करके किसी तरह आप लोगों के बीच में वीडियो डाल देते हैं, यही बहुत हो जाता है। लेकिन अब हमको कहना पड़ रहा है कि जो भी हम वीडियो डाल रहे हैं, जो भी हमारे मित्र भाई हैं, जो बिना चैनल को सब्सक्राइब किए, बिना सदस्यता लिए हुए आप लोग वीडियो देख रहे हैं, तो यही आप लोगों की गलती है। अगर वीडियो हमारा सही नहीं है तो मत कीजिए सब्सक्राइब, लेकिन जब वीडियो हमारा सही जा रहा है, आप लोगों को फुल जानकारी हम दे रहे हैं वीडियो के माध्यम से, तो आप लोगों का भी फर्ज बनता है कि चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन बटन को दबाइए, ऑल वीडियो को में जाइए और सब कुछ आप लोग देखिए। ऐसा कोई चीज़ नहीं है इस मशीन के अंदर जो हम उसका वीडियो नहीं डाले हैं अपने चैनल पे।
मेरा चैनल का नाम है पवन धवन मिल मशीनरी। किसी भी भाई बंधु को अगर पत्ती वाले एक्सपेलर के बारे में जानकारी लेना है तो आप लोग सबसे पहले यूट्यूब में जाइए, पवन धवन मिल मशीनरी को सर्च मारिए, उसकी सदस्यता को आप लोग ग्रहण कीजिए। जो आ, बोलते हैं कि शेयर करने वाला, सब्सक्राइब करने वाला जो बटन है उसको सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन बटन को दबा लीजिए और इसके बाद देखिए आपके मोबाइल में सारा हमारा वीडियो दिखाई देगा सीरियल नंबर से। और फिर अगर आप लोगों को नहीं मिल रहा है तो फिर हम वीडियो बनाने जा रहे हैं। ये वीडियो डालने के बाद ठीक दस दिन के बाद आप लोगों के बीच में हम चैम्बर सेटिंग का वीडियो फिर से डालेंगे कि चैम्बर सेटिंग कैसे करते हैं, वीडियो जो पत्ती सेट कैसे करते हैं, वरम में क्या करना पड़ता है जिसकी वजह से मशीन सही चलने लगता है, ये सब का वीडियो फिर से हम आप लोगों को डालेंगे। लेकिन ये वीडियो डालने के लिए हमको अपने मिल पे जा कर के वीडियो शूट करना होगा, ताकि हम मशीन का सेटिंग करते हुए दिखाएंगे। तो हमारा जो लड़का लोग है, पवन है, धवन है या सुशील है, जो भी है, वो मोबाइल लेता है, वीडियो शूट करता है और हम काम करते हैं, तब जाके ये बनता है। अकेले एक आदमी से वीडियो कभी नहीं बनता। ये देख लीजिए, विक्रम जी यही हैं, आप लोगों के सामने मिल के मालिक हैं। और पहले से भी इनके यहाँ कई मशीनें आटा की, मसाला की लगी हुई हैं। ऑयल एक्सपेलर इनके पास नहीं था, तो यूट्यूब के माध्यम से नंबर लेके ये हमको फ़ोन किए, हम इनके यहाँ मशीन दिए और सेटिंग करने के लिए गए। एक वीडियो हमने देखा है यूट्यूब, किसी यूट्यूबर का ही है, जिसमें बताया गया है, देखिए कितना नॉर्मल पे चल रहा है, जितना जो कि आपका बहुत ही कम बिजली बिल आता है इस मशीन से। ये कैपेसिटर है बिजली के बिल को कम करने के लिए, और इससे पहले आप लोगों ने देखा वो डिजिटल एम्पियर मीटर था। और किसी भी भाई बंधु का अगर बिजली का बिल ज़्यादा आ रहा है तो आप लोग भी अपने मोटर पे कैपेसिटर लगवाइए। कैपेसिटर लगाने से 35% बिजली का बिल कम होगा और बिजली विद्युत के तरफ से कोई आपको धर पकड़ नहीं है, कोई मना नहीं है। आप लोग खुलेआम एकदम कैपेसिटर लगाइए, ये तो बिजली विभाग भी कहता है। ये देखिए, ये दूसरी बार खली डाल के पिराया जा रहा है, दूसरी बार की खली का तेल है। इससे पहले आप लोगों ने जो देखा वो पहली बार का सरसों का तेल था। अब ये दूसरी बार जो खली डाला जाता है ये उसका तेल निकल रहा है। देख लीजिए, दूसरी बार में भी तेल उतना ही फ्रेश निकल रहा है जितना कि जैसे फिल्टर निकालता है।
अब रह गया सवाल कि कई भाई लोग कहते हैं कि वोल्ट वाला मशीन सही है कि पत्ती वाला सही है, चौबीस पत्ती लेना चाहिए कि बत्तीस पत्ती लेना चाहिए कि सिक्स वोल्ट लेना चाहिए। तो हम आप लोगों को बता देते हैं कि मशीन कोई भी ख़राब नहीं होता है, चाहे चौबीस पत्ती हो, अट्ठाईस हो, बत्तीस हो, चौंसठ हो या सिक्स वोल्ट हो या बारह वोल्ट हो या नाइन वोल्ट हो, मशीन कभी नहीं ख़राब होता। इसी के साथ तो यही हम बता रहे हैं कि मशीन कभी ख़राब नहीं होता है, मशीन चलाने वाला ख़राब होता है। उसका अपना अनुभव अगर सही नहीं रहेगा तो कितना भी बढ़िया और कितना भी हैवी से हैवी मशीन लगा लीजिए, वो सही नहीं चलेगा। तो भाई बहनों, मित्रों, आप लोगों को मशीन तेल वाला चलाने के लिए अपना अनुभव रहना बहुत ज़रूरी है। अगर आप लोग नए आदमी हैं और नहीं समझ में आता है तो एक बार आप लोग कहीं दूसरे के यहाँ जाके सीख लीजिए या फिर हमारे यहाँ आके ट्रेनिंग ले लीजिए। इसी के साथ जय हिंद, जय भारत।